Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel I Q students point. So guys, जैसे कि आप सभी ने बोला था कि मैम 6th Sem के जितने ज़्यादा हो सकें सब्जेक्ट्स के आप क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमें प्रोवाइड कर दीजिए। सो, आप लोगों को मैंने अभी जेनरिक Elective में इंग्लिश हिंदी के जो हैं वो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड किए हैं। बाकी आपके मेन कोर में मैं आप लोगों को पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चंस प्रोवाइड कर चुकी हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एंड इन्हीं वीडियोस के अंदर मैंने आप लोगों को आंसर भी बताए हैं कि आपको आंसर किस तरीके से लिखना है, कि मतलब किस क्वेश्चन में क्या आंसर लिखना है, अगर थोड़ा, अ, क्वेश्चन घुमा कर दिया हुआ है तो उसके अंदर कैसे लिखना है, वो सारी चीज़ें। तो आज की वीडियो में हम जो है अपना जेनरिक Elective के ही देखिए यहाँ पे 5 नंबर पे पॉलिटिकल साइंस जो दे रखी है, human rights, gender and environment, तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। ठीक है, इस पे जो शॉर्ट नोट आएँगे वो मैंने इसमें लिख नहीं रखे हैं, लेकिन मैं वैसे ही आपको बता दूंगी। तो पहले हम अपना सिलेबस देखते हैं। यूनिट 1 है आपकी बेसिक पूरी इंट्रोडक्शन की। यूनिट 2 है Human Rights की, कि उसमें किस तरीके से Human Rights अब ये सब था। फिर Human Rights के इसके अंदर 3 स्टेजेस भी हैं, 3 जनरेशन जो Human Rights की हैं। फिर उसके बाद जो है हमारा यू एन डी सी भी है और हमारे human rights movements in India जो हुए वो सारी चीज़ें हैं। सेकंड थर्ड यूनिट है Gender के बिहाफ पर बनाई गई है। ठीक है, जो आपका शॉर्ट नोट सेक्स या Gender पे आता है वो इसी के अंदर से आता है। तो जो है इसके अंदर कि जैसे वुमेंस मूवमेंट इन इंडिया है, इसके ऊपर कि वुमेंस मूवमेंट इन इंडिया पर डायरेक्ट शॉर्ट नोट दे दिया गया, या फिर आपको सेक्स या Gender करके क्वेश्चन दिया गया, शॉर्ट नोट दिया गया, तो उसके अंदर भी आपको यही वाली यूनिट को इंक्लूड करना है। ठीक है, यूनिट 4 है एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट के अंदर आपको जो सतत विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, उस पर क्वेश्चन जो है कंपलसरी आता ही आता है, तो बेटर होगा आप इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। बाकी भी क्वेश्चन जो है इसमें सारे इंपॉर्टेंट हैं, काफ़ी ईजी हैं, आपको पढ़ने में याद करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हालांकि बच्चों की प्रिपरेशन तो आप अच्छी खासी हो चुकी है। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है trace the origin and development of the concept of human right. How far do you agree with the statement that human right are universal in nature. मानवाधिकार की धारणा के जन्म और उसके विकास के कर्म की चर्चा कीजिए। आप इस कथन में कहाँ से तक सहमत हैं कि मानवाधिकार अपने स्वरूप में सार्वभौमिक है। भाई इसके अंदर आपको Human Rights का सीधा-सीधा क्वेश्चन देख रहे हो आप, शुरुआत कहाँ से हुई है, थोड़ा सा घुमा के पूछा गया है, कुछ नहीं करना इसके अंदर, सीधा आपको Human Rights की फर्स्ट यूनिट डालनी है। फर्स्ट यूनिट की मीनिंग है, डेफिनेशंस हैं, उसके स्वरूप हैं, कैरेक्टर्स हैं, उसके प्रकार टाइप्स हैं। उसके बाद आपको 3 stages of generation, 3 generation of human rights बतानी है इसके अंदर, और एंड में जाके ये आपका आंसर ख़त्म हो जाएगा।
फिर आप लिखोगे कि हाँ भाई हम इस तरीके से सहमत हैं कि जैसे थ्री स्टेजेस आई, स्टेजेस के बाद यूनिवर्सल तौर पे Human Rights ने किस किस तरीके से रखा अपने आप को, ठीक है। Human Rights के लिए मूवमेंट्स हुए, जैसे आप लोगों ने प्रीवियस ईयर्स में या फिर ट्वेल्थ के टाइम पे कभी पढ़ा होगा, महात्मा गांधी ने, जैसे इंडिया की अगर बात करें तो Human Rights के लिए जो हुए वो काफ़ी, मतलब महात्मा गांधी को लेकर, मैं ये नहीं कह रही कि महात्मा गांधी ने Human Rights के लिए किए थे, मैं ये बताना चाह रही हूँ कि हमारे एक अमेरिकी नेता थे मार्टिन लूथर, वो गांधी जी के अपने आप को बहुत बड़े भक्त मानते थे, वो उन्हीं की सत्य और अहिंसा वाली चीज़ों पर चलते थे। तो उन्होंने Human Rights में सिविल राइट्स के लिए सब चीज़ों के लिए मूवमेंट्स करे, ठीक है। उसके अलावा इंडिया के अंदर Human Rights किस किस तरीके से हुए हैं वो आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर आप लोगों को देखो बच्चा, एक बात आप याद रखो, आपकी कॉलेज की आंसर राइटिंग आपकी नॉलेज के बिहाफ पर होती है, ठीक है। अब जैसे इसके अंदर ये जो क्वेश्चन आया है ये आपका फाइनल सेमेस्टर का है, टीचर सीधा-सीधा बच्चे की नॉलेज देखती है, ठीक है। इसी तरीके से हमारा अभी जो बीए पॉलिटिकल ऑनर्स का पेपर हुआ था तो उसके अंदर पूछा गया था कि किस तरीके से सामाजिक आंदोलन जो हैं वो प्रभावित करते हैं, वो इफ़ेक्ट डालते हैं गवर्नमेंट के ऊपर। तो उसके अंदर मुझे बहुत अच्छा लगा, एक बच्चा आंसर लिख कर आया था, उसने मुझसे डिस्कस किया कि मतलब सामाजिक, उनने सिर्फ सामाजिक आंदोलन नहीं बताए, उसने उस एक्चुअली में आंसर में ये बताया कि किस तरीके से प्रभाव डालते हैं। उसमें उनने अभी प्रीवियस ईयर का किसान आंदोलन डाला, उसके अलावा 2012 का निर्भया रेप केस था। अगर वो रेप केस सामाजिक आंदोलन का रूप नहीं लेता तो आज शायद निर्भया को जो है इंसाफ मिल भी नहीं पाता। तो वो चीज़ कि किस तरीके से सामाजिक आंदोलन, अब सामाजिक आंदोलन कैसे हुआ, क्योंकि समाज के अंदर आंदोलन करने के लिए हमें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर राइट्स दिए गए, ठीक है। तो ये जो छोटी-छोटी बेसिक चीज़ें होती हैं ना, यही आपके आंसर को वास्ट करती हैं। तो आप लोगों को नॉलेज इन सब चीज़ों की होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है critically analyse the structure of patriarchy in India. Indian system है, आगे मैं सिस्टम लिखना भूल गई, ठीक है। भारत पितृसत्तात्मकता संरचनाओं का आलोचनात्मक विश्लेषण करना है, सीधा सीधा पैट्रियार्की सिस्टम बताना है, ठीक है। अब पैट्रियार्की सिस्टम के लिए भारत की बात हो रही है तो पैट्रियार्की सिस्टम की शुरुआत ही आपकी बहुत लाजवाब हो सकती है। आप लोगों को पता है पैट्रियार्की सिस्टम क्या है भाई, वही चीज़ है ना कि बाप से फिर बेटा, फिर बेटा, फिर बेटा बैठा, कभी औरत को, लड़की को, बच्ची को आगे आने ही नहीं दिया गया। फिर उसके अंदर हमारे भारत में पितृसत्तात्मकता को ख़त्म करने के लिए किन किन लोगों ने अपना योगदान दिया था, जैसे पंडिता रमाबाई थी वुमेंस के लिए स्पेशली, उन्होंने लोगों को ये बताने की कोशिश करी कि स्त्रियों की पैट्रियार्कल सिस्टम में सिर्फ थ्री स्टेजेस होती हैं। पहली स्टेज उनके फादर के साथ गुजरती है, दूसरी उनके भाई के साथ, और तीसरी उनके हस्बैंड के साथ, और चौथी स्टेज जब आती है वो उनकी डेथ होती है, सीधा जी उतर गए कब्र में।
तो इस चीज़ के लिए पंडित रमाबाई ने इस चीज़ को बताया। अब वो क्या, वो भारत के पैट्रियार्की सिस्टम को पॉइंट आउट कर रही थी, वो ये बताना चाह रही थी कि पैट्रियार्की सिस्टम जो है उसने किस तरीके से ये सब चीज़ों को ख़त्म किया, मतलब सॉरी बढ़ावा दिया या जो भी चीज़ है, ठीक है। तो भारत की बाकी आपने अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस जो पढ़ा है आपको वो इंक्लूड करना है। उसके बाद आलोचनात्मक विश्लेषण करना है। तो पहले आप लोगों को भारत का पैट्रियार्की सिस्टम लिखना है, उसमें बताना है, है क्या, उसके बाद इसकी आलोचना करनी है। सीधे आलोचना पे बैठोगे तो एक दो पेजेस में आंसर ख़त्म हो जाएगा। What do you understand by globalization? Analyze impact of on workers and peasants. इन्होंने कहा कि वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, ठीक है जी। वैश्वीकरण पर आपकी ये जो वो है मेन कोर में सब्जेक्ट पॉलिटिकल वाला, उस पर पूरी यूनिट है। तो इन्होंने बोला वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, मजदूर और किसानों पर ग्लोबलाइजेशन का क्या प्रभाव पड़ा है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपकी डायरेक्ट यूनिट यहाँ पूछी गई है और ये क्वेश्चन आता ही आता है। What is social inequality? Discuss caste as the basis of social inequality in India. भाई सीधी सीधी सामाजिक असमानता आपसे पूछी गई है। अब सामाजिक असमानता को आप बताओगे, अब जब भारत की बात हो रही है तो ऑब्वियसली बात है ना कि आप कुछ आर्टिकल्स को भी मेंशन करोगे, जैसे आर्टिकल 14 है कानून के समक्ष समानता, आर्टिकल 15 है हमारी कास्ट, रिलीजन, सेक्स, जेंडर, इन सब के बिहाफ पर इक्वालिटी रखी गई है। उसी के अंदर हमारी 15 नवंबर 2014 को किन्नरों को भी एक लैंगिक श्रेणी दी गई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, बेसिक चीज़ें आपको आंसर में इंक्लूड करनी है। उसके बाद चर्चा कीजिए कि भारत में जातीय सामाजिक असमानताओं का आधार है। जातीय असामाजिक, सॉरी, जातीय सामाजिक असमानताएं, भाई ये सबको पता है कि भारत बहुत सारे कल्चर्स का, बहुत सारी चीज़ों का एकमात्र देश है जिसके अंदर बहुत तरीके की चीज़ें पाई जाती हैं। अब अलग-अलग जातियाँ हैं, अलग-अलग कास्ट हैं, सेपरेट रिलीजन्स हैं, ठीक है। उनके अलावा हटकर बोलें तो थोड़े आदिवासी लोग भी हैं, ठीक है, कबीलियाई वाले हैं। तो इन सब चीज़ों को यहाँ पर आपको डिफाइन करना है। तो साथ में कॉन्स्टिट्यूशन का एक दो आर्टिकल डालोगे तो टीचर समझेगा कि एक्चुअली में बच्चे के पास नॉलेज है और आपको मिलेंगे इसमें पूरे मार्क्स, ठीक है। अब आते हैं globalization has affected the lives of the women in India, discuss. वैश्वीकरण ने महिलाओं के जीवन को कैसे प्रभावित करा है वो बताना है ग्लोबलाइजेशन ने, ठीक है। अब यहाँ से शुरुआत, आप पीछे आ जाओ, बहुत पीछे, ठीक है। वैश्वीकरण की बात हो रही है तो भारत की बात करने से पहले आपको ये बताना पड़ेगा कि कैसे विश्व के अंदर ये चीज़ शुरू, क्योंकि भारत के अंदर तो एकदम नहीं आई ना, भारत तो पहले भी गुलाम था बेचारा, फिर उसके बाद उनकी खुद की मान्यताएँ, पुरानी पारंपरिक मान्यताएँ, फिर उसके बाद आज भी ऐसे बहुत सारे जो कंजर्वेटिव टाइप लोग हैं वो पुरानी मान्यताओं को मानते हैं, औरतों को नहीं निकलने देते, नहीं पढ़ने देते। तो आपको वहाँ से डालना है कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल जो फेमिनिज्म का सारा पढ़ा रखा है वैसे तो आप लोगों को फर्स्ट ईयर में, पढ़ा नहीं आपने वो बात अलग है, खैर कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, रिलैक्स। बहुत सारे बच्चे बहुत परेशान हैं। बिल्कुल अगर आप लोगों को टॉपिक नहीं समझ आता तो मैं आपसे क्लियर इस क्लास के अंदर बोल रही हूँ कि आप वो टॉपिक मुझे पर्सनली सेंड करो और पूछ लो, मैम मुझे ये टॉपिक समझा दो। मैं आपको नॉर्मल वर्डिंग्स में समझाऊंगी, वहाँ आप उसको दो पेज में छाप कर आओगे और ये आपके मार्क्स कंपलसरी बनेंगे ही बनेंगे। तो अब मुद्दे पर आते हैं। तो वैश्वीकरण ने भारत में महिलाओं के जीवन को कैसे प्रभावित करा। अब भारत को बताने से पहले जी ये वाली चीज़ आएगी कि सबसे पहले तो अमेरिका में महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ी गई, ठीक है। द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन का आप यहाँ पर जिक्र करेंगे। John Rawls sorry J S Mill की जो पुस्तक है द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन, वो आई थी 1854 या 64 समथिंग, बिल्कुल ईयर अभी माइंड में नहीं आ रहा। तो उसके अंदर जो है हमारे जे एस मिल ने ये बताया कि महिलाओं की स्थिति कैसी थी और कैसी होनी चाहिए, और उसी के अंदर उनसे ही सवाल पूछा गया है कि क्यों महिलाओं को समानता देनी चाहिए, तो उन्होंने उसके जवाब भी दे रखे हैं, ठीक है। अब ये तो वैश्वीकरण तौर पे आ गया। अब और आगे चलोगे तो हमारे फेमिनिस्ट ने भी बहुत कोशिशें करी हैं वुमेन को आगे बढ़ाने के लिए, सब कुछ करने के लिए, क्योंकि वुमेन की जो हैसियत थी वो स्टार्टिंग से ही बहुत बुरी रही है हमेशा से। ऐसा नहीं है कि भारत के अंदर ही उनको नीचे दिखाया जाता है या छोटा समझा जाता था, वो आउट ऑफ इंडिया भी ऐसा बहुत सारा रहता था कि भाई ये मसला है और वुमेंस की ये सिचुएशन है। <coughs> सॉरी। सो उसके बाद आपको ये सब बताने के बाद अब भारत पर आना है कि भारत के अंदर वैश्वीकरण ने किस तरीके से वुमेंस के जीवन को सुधारा है, प्रभावित किया है, इफेक्ट डाले हैं। तो आप इसके अंदर अच्छे और बुरे दोनों इफ़ेक्ट्स लिखेंगे, ठीक है, कि एक तरीके से मतलब नॉर्मली अच्छे इफ़ेक्ट्स जो हैं वो ये आ सकते हैं कि महिलाएं आगे बढ़ने लगी हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, पायलट, सब तरीके की कोर्स में, सब तरीके की चीज़ों में महिलाओं ने इंटरफेयर करना शुरू कर दिया है, ठीक है। लेकिन अब जो इसके जो डिसएडवांटेजेस हैं कि बहुत सारे कंजर्वेटिव लोग हैं जो महिलाओं का, लड़कियों का कपड़े पहनना, छोटे कपड़े पहनना या फिर आ, मतलब नॉर्मली पढ़ना लिखना ये सब अच्छा नहीं मानते। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लड़कियों की छोटी उम्र में आज के टाइम पर भी शादी करा देते हैं, जबकि बाल विवाह जो है अब एक कानून के तौर पे उसका वो करा गया है विरोध। तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होंगी, उससे आपका आंसर बढ़ जाएगा। Critically analyse the concept of human rights, discuss the changing nature of human rights. ये है आपका डायरेक्ट क्वेश्चन जिसके अंदर आपको लिखनी है three generation of human rights, ठीक है। मानवाधिकारों की अवधारणा को लिखना है और मानवाधिकार के नेचर को लिखना है और उसके बाद जाके निष्कर्ष लिख देना, सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन है, बात ख़त्म।
National Human Rights Commission is the watchdog of human rights in India. In the light of the above statement, analyze role the commission in the protection and promotion of the human rights in Indian society. तो जी राष्ट्र मानवाधिकार आयोग भारत में मानवाधिकार का संरक्षक है। इस कथन के प्रकाश में भारत में मानवाधिकारों के संरक्षण, इन्होंने बोला जो हमारा नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है ना, वो भारत में मानवाधिकारों का संरक्षक है। अब वो तो जब आपने यूनिट पढ़ रखी होगी आपको पता होगा कि भाई किस तरीके से संरक्षक है, उसने क्या करा है क्या नहीं करा है। तो ये भी बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है। Human Rights की स्टार्टिंग में वो डालनी है, डेफिनेशंस हैं, मीनिंग्स हैं, फिर जनरेशन बतानी है, उसके बाद जाके कि किस तरीके से नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने इंडिया के Human Rights को सेफ रखने में <coughs> हेल्प करी है। Discuss the significance of the Universal Declaration of Human Rights. सीधी सीधी जो आपकी यूनिट टू का पार्ट है यू डी एच आर, वो आपसे पूछा गया है। बिल्कुल डिक्टो आपको कॉपी करके चिपका देना है, that's it. बिल्कुल भी घुमा हुआ क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। इसके अंदर इतने घुमे हुए क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी मैंने कुछ क्रिटिकल क्वेश्चंस रखे हैं ताकि मैं आप लोगों को समझा सकूँ। The Constitution of India uphold the tenets of human rights through various provision enumerated in it. Discuss. भारतीय संविधान मानवाधिकारों का समर्थन अपने विभिन्न उपबंधों द्वारा करता है। सीधा डायरेक्ट आपको कॉन्स्टिट्यूशन लगाना है। यहाँ पर आप डालोगे, परिचय करोगे, इसका इंट्रोडक्शन दोगे, उसके बाद कुछ डेफिनेशंस वगैरह दोगे। कुछ डेफिनेशंस के बाद आप लोगों को क्या करना है, उसकी थ्री स्टेजेस जनरेशन जो है वो बतानी है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पर Human Rights क्या दिए गए हैं आपको वो बताने हैं। मतलब सीधा सीधा फंडामेंटल राइट्स को आपको यहाँ पर लिखना है, that's it. आपका बहुत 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 ही ईजी क्वेश्चन है, बहुत ही मार्क्स गेन करने वाला क्वेश्चन है। Briefly trace the evolution of human rights movement in the post independence India. What are the major issue before it? ठीक है, उत्तर स्वाधीन भारत में जो हमारे मानवाधिकार आंदोलन हो रहे थे उन सब के डेवलपमेंट में क्या हुआ, कैसे हुआ, किस तरीके से वो बढ़ सके। ठीक है, जैसे बहुत सारी चीज़ों का विरोध हुआ, बस तोड़ी गई, ये तोड़ा गया, वो तोड़ा गया, कर करके Human Rights पा लिए गए। Discuss the contemporary trends of the women movements in India. महिला आंदोलन के समकालीन आयामों को बताने। अब पहले आपको थोड़े बहुत महिला आंदोलन बताने पड़ेंगे, ठीक है, उसके बाद जाकर उनके डायमेंशंस को यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। What is sustainable development? What measures have been taken by the Indian government to promote sustainable development? संपोषित विकास या फिर सत्य विकास जो होता है वो क्या पूछा है इन्होंने, क्या है और भारत सरकार ने इसके लिए क्या कदम बढ़ाए हैं वो पूछा है, ठीक है। अच्छा, आप लोग ये बोलो कि मैम आंसर राइटिंग कैसे करनी है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। आप लोगों को मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है कि आंसर राइटिंग कैसे करनी है, उस वीडियो को आप जाके देख लेना, सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
What do you understand by social inequality? ठीक है, आप सामाजिक जो इनइक्वालिटी है, असमानता है, उसे क्या समझते हैं? और उसके बाद जाति और वर्ग संबंध के संदर्भ में भारतीय समाज में असमानता की दशाओं की विवेचना भी यहाँ पर करनी है। Analyse the impacts of on globalization on the marginalised sections of the society with special reference to Adivasis. मतलब जो हमारे शेड्यूल कास्ट और सॉरी शेड्यूल ट्राइब्स हैं, उनके बारे में यहाँ पूछा गया है कि उनके लिए वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा, किस तरीके से उनको एनालाइज किया जा सकता है। भाई देखो, आदिवासी एक मात्र ऐसी जाति है जो अभी तक दुनिया के अंदर ऐड नहीं हो पाई है। ऐसे बहुत सारे हमारे सेवन सिस्टर्स की साइड पे आदिवासी जगहें हैं जिनको पैसे के नाम पे कुछ भी नहीं पता। वो लोग अपना सामान खरीदते बेचते, जैसे आपने अगर मोहनजोदारो देखी हो तो वो कुछ नील के पत्थर या कुछ चीज़ें रखकर सामान खरीदते थे और उसके बाद उससे ही अपनी चीज़ों को ख़रीदते बेचते थे। तो वही चीज़ें आदिवासियों के घर में भी हैं सारी चीज़ें। तो मतलब घर में इन द सेंस उनकी जगह पे कभी आप पकड़ लो, मैंने सोचा सही कर दूँ, ठीक है। Elaborate the provision of human rights in the Indian constitution. Indian constitution के अंदर Human Rights की स्थिति को इवेल्युएट करना है। आपको यहाँ पर आर्टिकल 14 से लेकर आगे तक के बताने हैं कि किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर Human Rights के लिए दिए गए हैं, ठीक है। उसके अलावा आप लोगों को इसके अंदर कुछ नहीं करना, स्टार्टिंग करनी है, उसके बाद इसके अंदर डेफिनेशन लिखनी है, फिर उसका परिचय जाएगा, इंट्रोडक्शन, उसके बाद थ्री जनरेशन्स लिख देना Human Rights की, उसके बाद जाकर कॉन्स्टिट्यूशन में बता देना कि किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में Human Rights को एक जगह दी गई है, वो मैं यहाँ पर बता देता हूँ या बता देती हूँ। सो होप सो कि आप लोगों के डाउट्स अब नहीं हों। इन केस आप लोगों के पास कोई और क्वेश्चन है या कोई सजेशन है तो आप मुझसे कमेंट या टेली पूछ लीजिए, ठीक है। सेकंड थिंग मैं आपको ये बोलूँगी कि पेपर बहुत ज़्यादा करीब है, जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स और सिबलिंग्स के साथ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस शेयर करो ताकि बच्चा इनको पढ़ ले, क्योंकि बच्चा ये सबको पता है कि पिछले दो सालों में बच्चे ने पढ़ाई, बहुत रेयर ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने पढ़ाई करी है, लेकिन मैक्सिमम बच्चों ने पढ़ाई नहीं करी है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करके जाएँगे तो उसी में ही पूरी बुक तैयार हो जाएगी जो मैंने क्वेश्चन आपको बताए हैं, ठीक है। तो आप लोग ये भी करके जाओगे तो मुझसे लिखवा के ले लो, पास होना तो आपका पक्का है। बट ऐसा नहीं है कि आप बाद में आके मेरा गिरेबान पकड़ो या I Q team का कि यार मैम आपने तो बोला था पास हो जाएँगे, वो आप पे डिपेंड करता है कि आपने आंसर लिखा कैसे है, ठीक है बच्चा। सो इन सभी क्वेश्चंस पे ध्यान देना। बाकी जो आंसर राइटिंग है उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो आप वहाँ से जाके देख लो। So thanks for the watching and best of luck all.